Audio Jungle.
नमस्ते, मैं Dr. Anuja Kelkar, मैं साइकेट्रिस्ट हूँ, डी एडिक्शन स्पेशलिस्ट हूँ। आज मैं आपके साथ डिप्रेशन का एक प्रकार डिस्कस करने वाली हूँ, वो है Atypical Depression. डिप्रेशन के काफ़ी प्रकार हैं, लेकिन Atypical Depression ये भी काफ़ी लोगों में दिखने में मिलता है। Atypical Depression यानी जो टिपिकल डिप्रेशन होता है उसके विरुद्ध, इसलिए उसको Atypical Depression बोलते हैं। जनरली टीनेजर्स में, अ, वो ज़्यादा मिलता है और मेल्स के कंपैरिजन में फीमेल्स में ज़्यादा होता है। अब अगर हम डिप्रेशन के कॉजेज़ के बारे में बात करें तो वही टिपिकल कॉजेज़ है, जैसे हेरिडिटी है, घर में किसी को प्रॉब्लम है, कि साइकेट्री प्रॉब्लम है, उसमें नेक्स्ट जनरेशन में होने के चांसेस होते हैं, या फिर कोई स्ट्रेस है, अलग-अलग प्रकार के स्ट्रेस होते हैं, जैसे फाइनेंशियल स्ट्रेस, काम पे स्ट्रेस, या फिर, अम, फैमिली स्ट्रेस, अ, फिजिकल स्ट्रेस, ऐसे अलग-अलग प्रकार के स्ट्रेस होते हैं जिसके वजह से भी, अ, डिप्रेशन आ सकता है। तो एक्चुअली Atypical Depression के लक्षण क्या-क्या है, हम पहले बात करेंगे टिपिकल डिप्रेशन जो है, जैसे कि मेलनकोलिक डिप्रेशन जिसे कहते हैं, कि जिसमें, अ, इंटरेस्ट कम हो जाता है, निराशा बहुत आ जाती है, किसी चीज़ में खुशी नहीं मिलती, खाना कम हो जाता है, नींद कम हो जाती है, वेट लॉस होता है। ये टिपिकल जो डिप्रेशन में हमको सिम्टम्स मिलते हैं। लेकिन अटिपिकल में क्या होता है कि पहले जो उदासीनता है या फिर, अ, इंटरेस्ट कम हो जाना या किसी चीज़ में खुशी ना मिलता मिलना, ये तो कॉमन है, लेकिन इसमें खाने का जो रेट है वो बहुत बढ़ जाता है। बहुत भूख लगती है, बहुत खाने का मन करता है, अलग-अलग चीज़ें खाने का मन करता है, स्पाइसी खाने का मन करता है, और, अ, उसकी वजह से क्या होता है, वेट गेन बहुत होता है। उसके साथ-साथ नींद बहुत बढ़ जाती है, जब भी सोते हैं नींद लग जाती है या सुस्त लगता है दिन भर, तो नींद बहुत बढ़ जाती है। उसके साथ-साथ वीकनेस बहुत फील होता है, जल्दी थक जाते हैं, फटीग जिसको बोलते हैं, बॉडी एक होता है, हेडेक होता है, और हर चीज़ में आउटबस्ट होना, एक्सप्लोर करना खुद को छोटी-छोटी बात पे या कुछ भी मन के विरुद्ध होना, तो ऐसे हमको कंप्लेंट्स मिलते हैं। अब ज-, ऐसे प्रॉब्लम्स हुए तो रिलेटिव्स जनरली फैमिली डॉक्टर के पास लेके जाते हैं, और पहला जो मन में डायग्नोसिस आता है वो होता है हाइपोथायराइडिज्म, थायराइड प्रॉब्लम्स। इसमें और उसमें काफ़ी कॉमन हमको, अ, चीज़ें मिलती है। थायराइड अगर नॉर्मल है तो फिर जनरली फिजिशियन के पास जाकर बाकी टेस्ट की जाती है, वो अगर बाकी की भी नॉर्मल है तो फिर वो एटलास साइकेट्रिस्ट के पास आते हैं। साइकेट्रिस्ट के पास आने के बाद उनका फर्स्ट जो क्वेश्चन होता है वो होता है कि डॉक्टर साहब आपको, हमको तो लगता था कि डिप्रेशन में वेट लॉस होता है, खाने का मन नहीं करता, नींद नहीं आती है, लेकिन ये तो उल्टा है कि ज़्यादा खाना है, ज़्यादा नींद आ रही है, वेट बहुत बढ़ गया है, तो ये कैसे? तो अब ये एक प्रकार का डिप्रेशन है, ये उन्हें समझाना पड़ता है, जिसको Atypical Depression बोलते हैं। और इसका भी डिप्रेशन जैसा ही सिमिलर सब बाकी का प्रोसीजर होता है। अब जनरली हम इन्वेस्टिगेट तो ऑलरेडी कर चुके होते हैं पेशेंट्स, तो ट्रीटमेंट जो आता है तो ट्रीटमेंट में डिप्रेशन ही हमको ट्रीट करना पड़ता है। जैसे डिप्रेशन हम ट्रीट करते हैं बाय एंटी डिप्रेसेंट्स, अलग अलग प्रकार के एंटी डिप्रेसेंट्स हैं, जैसे एसिटालोप्राम, सर्ट्रालीन या फिर फ्लुओक्सेटीन, तो ऐसे ही देख के हमको डिप्रेशन ट्रीट करना पड़ता है। लेकिन इसमें हम मूड एलिवेटर्स देते हैं, जैसे मोडाफिनिल है। मोडाफिनिल से कैसा है, उनका नींद जो बहुत उनको नींद आता है वो कम हो जाता है, वो एनर्जेटिक फील करते हैं, फ्रेश फील करते हैं। इसलिए हम ज़्यादातर मूड एलिवेटर्स इसमें देते हैं जब तक उनका मूड अपलिफ्ट नहीं होता है। उसके साथ साथ हिप्नोथेरेपी, साइकोथेरेपी या फिर इंडिविजुअल काउंसलिंग, ये भी चीज़ें हमको करनी पड़ती है। तो ये था Atypical Depression के बारे में जानकारी। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में मानसिक बीमारियों के बारे में जानकारी पहुंचे, इसके लिए हमारी मदद कीजिए। हमारा उद्देश्य यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक मानसिक बीमारियों के बारे में सही जानकारी पहुंचे और जो गलत फहमियां हैं वो दूर हो। नमस्कार।